दोस्तों वो एड़ तो आपको यादी होगा वार रुकवादी पापा और फिर हमारी बस निकाली पापा बीज़पी के द्वारा बनाया गया ये एड़ इस लड़की के लिए इतनी वड़ी मुसीबत बनेगा इसने सोचा भी नहीं होगा इसने एड़ तो किया बीज़पी के लिए लेकिन इस एड़ में जो जूट परोसा गया उस जूट के कारण इसमें एक्ट करने वाली लड़की के इतने मीम्स बने इतना मजाक उड़ाया गया कि ये लड़की भी सोच रही होगी कि मैंने क्यों इस एड़ को आखिर कर लिया दुरवराठी तक ने इस पर वीडियो बनाया उसके बाद तो और भी इसके उपर मीम्स बनने लग गए लेकिन अब इस एड़ की मुसीबत और बढ़ गई है वो बढ़नी थी वो इसलिए क्य भी रूस युक्रेन का युद्ध मोदी जी ने नहीं रुकवाया है लेकिन अब क्या हो गया है अब इस एड़ की शिकायत पहुच गई है चुनाव आयोग और परीक्षा है अब राजीव कुमार जी की वी क्या वो एक्षन लेंगे नमस्कार मैं हूँ गिर्राश्शर में और आप देख रहे हैं सरल्टॉक दोस्तों एक एड खूब प्रचारित होता है सोशल मीडिया पर वार रुकवादी पापा इतना भावनात्मक एड बनाया गया है और ऐसा लगता है कि इसमें मोदी जी ने अपनी पूरी क्वालिटी यूस की है क्वालिटी बोले तो खुला जूट परोसा गया है ऐसा लगा होगा बीजेपी को कि हिंदुस्तान की जनता तो मूर्ख है उसे समझ में नहीं आएगा लेकिन हिंदुस्तान की जनता ने तुरंत पकड़ लिया और समझ गई जूट बोल रहे हैं और तुरंत सोशल मीडिया पर पता भी चल गया कि कितना बड़ा जूट परोसा गया है खुद विदेश मंत्राले ने इस बात से इंकार कर दिया उसके बाद यूटूबर दुर्वराटी ने भी इस पर शौर्ट वीडियो बनाया और उसमें बाकाइदा बताया कि लड़की कैसे जूट बोल रही है मान लिया कि लड़की का क कर चुकी थी वो इससे पहले और बीजेपी का एड कर रही है सोचिए कितना गलत फैंसदा ले लिया उसने अगर आप एड कर रहे हो तो एक ही दलका कर दो दोनों का दिखा रहे हैं तो पकड़ में तो आही जाओ गया मामला क्या है मामला यह है कि कॉंग्रेश चुनाव आय यह से बीजेपी ने खुद तो आप इस पर क्या कारवाई करेंगे यह भी बताईए सुप्रिया स्रनेत ने इस बात को कहाई जरा सुन लीजे भमित करने वाला वीडियो चलाया गया जो कि मोधी जी ने बहुर रुखबा दी जिसका टाक्ट चेक खुद मोधी जी की सरकार आपने सुप्रिया जी को सुन लिया अब आपको क्या लगता है कि राजीव कुमार जी बीजेपी के उपर एक्शन लेंगे इस एड को हटवाएंगे या प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी की बीजेपी की जितनी भी शिकायतें आ रही है क्या निस्पक्षिता के साथ राजी केवल उनके बयानों में ही दिख रहा था उस प्रेस कॉंफरेंस वाले दिन कि हम निस्पक्ष हैं यह सवाल इसलिए क्योंकि सोशल मीडिया पर लोग खुद कह रहे हैं कि राजीव कुमार जी निस्पक्ष कारवाई करेंगे ऐसा दिखना मुश्किल है इसलिए सवाल हम करेंड बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजे इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए साथी सब्सक्राइब कीजिए अंत मैं सभी से एक अपील है कि सरल्टक को जॉइन वा थैंक्स वेटन के उदारा भी सपोर्ट कीजिए जिसे हम और बहत कारी कर सके नमस्कार